नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभिशेक है और मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने DJI टेलो ड्रोन जो कि मेरे हाथ में हैं से लियावा फोटो या वीडियो अगर आपके फोन में स्टोर नहीं हो पा रहा किसी भी कारण से तो आप अपने फोन के कुछ सेटिंग को चेंज करके आप अपने स्मार्टफोन में स्टोर कर सकते हैं तो आप इस वीडियो में मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो आपका टेलो ड्रोन है इसको आप सबसे पहले तो आप BGI का टेलो एप अपने स्मार्ट फोन में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें ये राउनलोड करने के बार आपको स्घ Sud अपनेaya अपने ऐप में कनेक्शन स्टेमलिस कर लें मैं और एक बार जब कनेक्शन स्टेमलिस हो जाएगा तो आप उसके बाद जब भी take off करेंगे अपने drone से तो जो भी आप photos या videos record करेंगे अपने drone से वो आपका सारा save होगा उसके लिए तो आप सबसे पहले अपने phone के android settings में जाएं और settings में जाने के बाद आपको Permissions section में जाना है Permissions में जाने के बाद आपको वहाँ पे Storage आता है तो Phone Storage App Permission में जो आपको So कर रहा है उसमें जाए और Phone Storage Permission में जाने के बाद आपने जो अपने DJI Tello App को Download किया है Play Store से उसके उस एप को ढूणे और Simply आपको यहाँ जाके आप देखेंगे कि यहाँ पे यह Storage Permission में Off कर रखा है तो इसे आपको Simply On कर देना है यह Slide करके Okay कर देना है और इस तरह से करने के बाद आप जो भी फोटो या वीडियो आप अपने टेलो डोन से लेंगे वो सब आपका आपके फोन में Store होने लगेगा तो आप फिर से अपने अप में जाएं और अप में जाने के बाद आपको Connection स्टैबलिस करना है उसके लिए आप टेलो में जाएं और अब आपका जो भी फोटो या वीडियो इससे रिकॉर्ड होगा ये देखें मैं यहाद से फोटो कुछ लेता हूँ अब आप जो भी वीडियो या फोटो रिकॉर्ड करेंगे अब आपका फोन में स्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा उसके लिए आप यहाँ पर जो आइकॉन आपको टॉप मोस्त में राइट साइड में दिया है इस पर आप क्लिक करें और ये देखें इससे जो भी मैंने फोटो या वीडियो लिया है वो मेरे इस एप में सो हो रहा है और आप अपने फाइल मैनेजर सेक्शन में भी जाके चेक कर सकता है तो तो देटस इट आल इन दिस वीडियो प्रेंस बाबाब